समाजवादी पार्टी को जनता के बीच पहुंचाने के लिए akhilesh yadav ने 18 रत्नों पर भरोसा जताया है। पार्टी के सदस्यता अभियान को ये रत्न गति प्रदान करेंगे। वर्ष 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव से पहले पार्टी को एक बार फिर जनता के बीच पहुंचाने और स्वीकार्यता बढ़ाने के लिए विशेष रूप से प्रयास शुरू किया गया है। सपा अध्यक्ष ने इसके लिए जो टीम तैयार की है उसमें आश्चर्यजनक रूप से पार्टी की टॉप लीडरशिप में swami Prasad Maurya का नाम दिख रहा है। प्रदेश अध्यक्ष नरेश उत्तम पटेल के बाद swami Prasad Maurya दिखाई दे रहे हैं। akhilesh yadav निर्देश पर समाजवादी पार्टी के सदस्यता अभियान को गतिशील बनाने और कार्य की समीक्षा के लिए 18 नेताओं को नामित किया गया है। माना जा रहा है कि ये akhilesh yadav के सबसे पसंदीदा नेता हैं जिन पर उन्होंने भरोसा जताया है। पार्टी के नेताओं के जरिए जनता के बीच अपनी अहमियत को बढ़ाने के लिए इस प्रकार की रणनीति तैयार की गई है। swami Prasad Maurya यूपी चुनाव 2022 से पहले योगी मंत्रिमंडल से इस्तीफा देकर अपने सहयोगी के साथ समाजवादी पार्टी में आए थे। हालांकि यूपी चुनाव में swami Prasad Maurya अपनी सीट पर जीत दर्ज करने में सफल नहीं हो सके। हालांकि पिछले दिनों वह विधानसभा परिषद चुनाव में उन्हें पार्टी ने उम्मीदवार बनाया। विधान पार्षद बनने के बाद अब अखिलेश ने उनके कंधों पर बड़ी जिम्मेदारी दे दी है। swami Prasad Maurya के जरिए अखिलेश गैर यादव अन्य पिछड़ा वर्ग में अपने संगठन को पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं। ऐसे में प्रदेश स्तर पर दूसरे नंबर पर उनको शामिल किए जाने को लेकर इसी प्रकार की चर्चा चल रही है।